हेलो दोस्तो, इस टड़ी फोर एक्जाम्स में आपका स्वागत है, देखें इस पर्टिक्लर लेसन में हम बात करेंगे टॉप फिफ्टी कोश्चन्स जो की साइन्स सब्जेक्ट से लिए गई हैं और ये कोश्चन्स ऐसे हैं जो की प्रीबिए सर्में अलग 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 त्यारी करें, अलग अगर हम बात करें, सिविल सर्विसिस एक्जाम की अगर आप त्यारी कर रहे हैं तो आप हमारे पेट ग्रूप जोइन कर सकते हैं, जहाब पर आपको कम्प्लीट स्टडी मेटिल प्रोवाइट कराये जाता है, प्लस आपके टाइम प्यू टाइम जो है आपको यह भी अगर जानकारी लेना चाते हैं पेड़ ग्रूप के बारे में, ठीक, तो चलिए लेसन शुरू करते हैं, अपना पहला कूश्चन आप आजाते हैं, यहाँ पर मद्धु मख्या नन एवं प्रबंधन क्या कहलाता है, वो आपको बताने हैं, देखिए उसको हम सिलिकेट जो होता है, उनका मिक्स्टर जो है, वो क्या कहलाता है, देखिए यह दोनों मिलकर सिमेंट बनाते हैं, खटे फलो में क्या होता है, साइट्रिक एसिड बोलीजे, सिट्रिक एसिड बोलीजे, हिंदी में हम बोलते हैं, साइट्रिक अमल, जो होता है, खटे फलो मे भी जाना जाता है ये अक्सर कुछिन पूछर आता है तो देखें वो जाना जाता है फ्रेयौन नाम से जान ड़ल्टन को जो है आदोनिक प्रमानेशिधान का प्रैंटा जो है माना जाता है नेक्स कुोशन देखिए सेप को काटने के लिए जो दातों का स्तमाल किया जाता है कि वह होते कौन से दात है किस प्रकाल की हो दात होते हैं देखें English में हम बोलते हैं incisors उनको बोलते हैं यानि कि आगे के चार नाथ छोड़के जो 5th और 6th नमबर पर जो आपके दात होते हैं उनको हिंदी में कृंतक बोलते हैं English में हम बोलते हैं incisors या फिर incisors जो आप बोना चाहें नेक्स requested कि बात करते हैं कौन से दो रंगों को मिश्यित करने से हरा रंग तयार होता है नारंगी और बैंगनिक अगर आप मिलाते हैं तो outlines को रंग बनता है वो होता है आपका हरा रंग next question की बात करता है RNA का अभी प्रया क्या है RNA की full form अक्सर जो है पूछी दाती एक्जामस में आपने भी कई पर देखा होगा और ये words सुना भी होगा वो होती है ribonucleic acid अब वो DNA की क्या होती है वो आप मुझे बता दीजिएगा next question की बात करता है देखे 12th question पर हम आजाते है लोलक का संचलन क्या कहलाता है देखे उसके संचलन के बात करें तो वो दौलन गती जो है कहलाती है next बात करता है वायू मंडल में उपस्तित कुल गैस होगा कितना परतिशत जो है nitrogen होता है ये तो आपको रट चुका होगा डॉक्टर के पास क्या होता है स्टेथोस्कोप जो है वो लेकर ही हमेशा उनके गले में लटका रहता है next question की बात करते है malaria किस से संबंदित है देखे malaria जो संबंदित है वो है जोर से जिसको आप बुखार भी जो है कह देते है रक्त शरकरा स्तर को नियंतरित करने वाला हॉर्मोन खोन सा होता है तो देखे इंसुलिन को जो है रक्त शरकरा स्तर जो होता है उसको maintain करने के लिए यह हॉर्मोन का इस्तमाल किया जाता है कार्बन हाइड्रोकसाइड का प्रियोग करके मोटार के प्लास्टर का निर्मान किया जाता है इससे किस नाम से जो है जाना जाता है तो देखे उसको चूना जल नाम से भी जो है यहाँ पर जाना जाता है Next question की बात करते है देखे प्रकाश श्चनलेशन में सायक पत्यों के हरे पदार्थ को क्या कहते है देखिए उसको कहते है chlorophyll आपने देखा होगा कि पत्तिया आकसर हरे रंग की किसकी वर्ण से होती है वो होती है chlorophyll की वज़े से next question पीतल हवा में किस गैस की उपस्तिती के कारण जो है बदरंग हो जाता है तो oxygen जो होती है जो environment में मौझूद होती है उसकी वर्ण से क्या होता है पीतल का जो है रंग आप देखते है थोड़ा सा खराब सा होने लग जाता है वो बदरंग हो जाता है उदात्तिकरण next किस की परत बनने के कारण चानदी जो है वह बदरंग हो जाती है तो देखिए Вы होती है आपके इसलफाइड परत से आप देखते है चानदी जो है दोढ़ता है और जाती हे और नीचे धीसे सब्योज़ाइश चाहिए वाइरस के विज़ेटी सये जो बढ़ता है नेक्स प्रतिरोध की मैशा इकाहिए बेकरी में साधारन तथा उपयोग की जाने वाले बेकिंग सोडा वास्ता में होता की है नाम की अगर हम बात करें वह था है sodium bicarbonate next question के बात करते है आनुवंशिक्ता की इकाई क्या होती है वो आपको बतानी है देखिए उसके अगर हम बात करें वो होती है gene next आनुवंशिक्ता के नियम की खोज की किसने वो आपको बतानी है देखिए गेगरी मेंडल next कोशिका जिली पाई जाती है कहाँ पर वो आपको बतानी है देखिए बादब एवं पशु कोशिका दोनों में जो है कोशिक जिली जो है पाई जाती है next पानी की स्थाई कठोरता दूर की जाती है किससे potassium permagnate को डाल कर जो है पानी की स्थाई कठोरता के लिए किसका उपयोग किया जाता है देखिए निकाट द्रिष्टी दूर करने के लिए जो लेंस होता है वो आपका कहलाता है अब तल लेंस मानव शरीर में सबसे बड़ी धमनी कुंछी होती है उसको हम कहते है माहा धमनी सौर प्रणाली में सबसे बड़ा प्राकर्तिक आपका थाइरोइड गरंती जबी कहते है कि बेसेकली इसको आइडोईन की जो पर नीचे कमी हो जाती है उसके धरपन की नाविक कितनी होती है देखिए उसके गरम बात करें वो अनन्त होती है वो जो है उनको काउंट नहीं कर सकते द्वानी की प्रबलता किस पर निरभर कर नेक्स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् किओ आप बात करते क्रायोजेनिक इंजनों กा अनुप्रियोग कहां गिया जाता है देखिए वो след들 रोकेट टेकनलोजी में पलको के किनारे कौन सी गरंतिया पाई जाती है पर अगरम बात कर दोसको बोलते हैं मीनों मीबो मियन मनुष्य की आहार नाल के किस बाग में कोई एंजाइम नहीं पाहे जाता है तो वो होता है अपका ग्रसी का नेक्स्ट आमाश्य की दिवार से कौन सा एंजाइम निकलता है आमाश्य की दिवार से निकलता है ग्रैस्टीन रुधीर किस प्रकार का एक उत्तक है रुदी जो होता है अपका वो सायोजी उतक जो है basically होता है next बात करते है question number 47 देखे जो अपका cytokinesis में किसका विभाजन होता है आपके cytokinesis में जो है कोशी का द्रवे का जो है विभाजन होता है next शाब का जहर क्या होता है देखे शाब का जहर है प्रोटीन ठीक है next किस संग की जातियों की संग क्या सबसे अधिक है आर्थो पोड़ा जो होता है उस basically इस संग की जो जातियों होती हो सबसे अधिक होती है मानव शरीर में सबसे अधिक मातरा में पाये जाने वाला तत्व कुन सा है तो दिए वह होता है oxygen next बात करते है मनुष्छे के रक्तचाप को किस धमनी में आपा जाता है वह होती है ढर्वेंकियल धमनी में बैसीकली रक्तचाप को दिए 50 questions था लेकिन basically नाम 50 था लेकिन यहा पर 59 59 है 59 यहाँ पर लिखता मैं टॉपिक का तो बड़ा आजीब सा लगता इसलिए आपर जो है 50 लिखा गया हास से गैस का रसाइनिक नाम किया है देखिए आप देखते हैं कि इसको डालते हैं रूम में एक जगा छोड़ दिया रहते हैं तो सब लोग भसने लग जाते हैं वो हो किसे नस्ट के जाते हैं अब बैसिकली किसे नस्ट कर देते हैं किसे नस्ट नहीं होते हैं वो किसे नस्ट कर देते हैं वो होते हैं आपके लिम्फोसाइट को उंगली के नाकुन में विद्यामान प्रोटीन है वो कौन सा है देखिए वो होता है गलोबीन पक्षियों को एड्रलिन जो होता है उसको अपात का लिने अमर्जंसी हर्मोन भी जो है कहा जाता है नेक्ट बुद्धी का केंदर स्थित है देखिए आपके प्रमस्तिक्स में ठीक है ये थे 59 कुश्टन्स इंपोर्टेंट थे काफी ज़्यादा और ये एक्जाम से पूसे जा चुके है मे आपर जो है इस चैनल पर डेली होते हैं से क्यू कुश्ट उसको जरात को जरूर अटेंट कर लीजेगा दस से ग्यारा के बीच में आपको लिसन मिल जाएगा थेंक यू